हलो फ्रेंट्स विल्कम टो माई चैनल कैसे आप लोग उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे आज का हमारा ये दूसरा पार्ट है बाल विकास और सिच्छा सास्त की 15 परशनों का पिछला वीडियो नही करता है आप सभी को पता ही होगा तो बहुत सारे ऐसे प्रशन मिलेंगे जो आपके आने वाले एक्जाम में आपको मिलेंगे ही तो बिना समय गवाय हुए शुरू करते हैं आज का अपना बहुत ही सुंदर वीडियो प्रशन है पियाजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने में निम्न लिखित कारकों में से किसकी भूमी का महत्वण होती है भासा, पुनरबलन, भावतिक विश्व के साथ अनुभव या अनुकरण तो पियाजे महोदे कहां के निवासी थे सभी को पता होना चेहे सुर्टजर लेंड के इन्होंने संग्यानात्में विकास की कितनी अवस्थाएं बताई थी, चार अवस्थाएं बताई थी, कौन कौन सी, इंदरी जिन गमक अवस्था, पूरु शंक्रियात्मक अवस्था, तीसरी बताई थी, मूर्थ संक्रियात्मक अवस्था, चौथी बताई थी, और चारिक शंक्रियात्मक अवस्था ठीक है तो बताएं इसका जवाब होगा भावतिक विश्व के साथ अनुभाव ठीक है आपका सी आपसन सही होगा अगला है बुद्धी का बहुद्धी सिधान्त निम्न में से कुष ने दिया था ठीक है आपको याद रखना है बहुत ही महत्पुण्ड है देखिए ये जहे 8 प्रकारकी intelligence बताते हैं कौन कौन सी बुद्धी बताते हैं भासाई बुद्धी भासाई बुद्धी में वे लोग आते हैं जिनकी पकड़ भासा पर होती है जैसे लेखक कभी वक्ता दूसरी बुद्धी बताई तार की गड़ती बुद्धी यानि जिनको जो है तर्क वितर्क और गड़त का ग्यान अच्छा होता है जैसे वैज्यानिक गड़तेग और एकाउंटेंट और तीसरी बुद्धी बताई संगीतक बुद्धी यानि जिसको संगीत का अच्छा ग्यान होता है उसके पास संगीतक बुद्धी होती है जैसे संगीतकार चौथी बताई इस्थानिक बुद्धी यानि अगर किसी व्यक्ति को दिखे चौथी बुद्धी थी इस्थानिक बुद्धी जो अपने सरीर को बहुत अच्छी तरीके से कंट्रल करता जैसे डांसर है,ांसर आपका हो गया, जिमनास्ट हो गया, यानि जो जिमनास्टिक करते हैं, ठीक है, मलब देखिए, वो अपने सरीर को जैसे चाहे वैसे मोड सकते हैं, तो उनके पास सारीरिक गतिज बुद्धी ह होती है और आपका प्लेयर है क्रिकेट प्लेयर है देखिए वो जब कैंच लेने जाता है तो अपने सरीर को कैसे मोड लेता है योगा कैसे अंतरव्यक्तिक बुद्धि यानि इंटर पर्समनल इन्टछ अलीजनस तो इसके अंतरगत क्या होता है उसके विक्ति होता है इक अंतरा व्यक्तिक अलénomें क्रेग्रास्टप्दूी już एसक Commissioner jako ऑगई दूसरों को अच्छे से में समझतां जैसे राजनेता ठीक है राजिनेता होता है चिकिस्षक होता है परामर्जदाता होता है अध्यापक होता है ठीक है उसके बाद आती है अंतरा वैक्तिक बुद्धी यानि इंट्रो परसनल इंटेलिजन्स यानि इसमें जो विक्ति होता है वो स्वयम को बहुत अच्छी तरीके से समझता है जै के बारे में जानते हैं कि हमारी जीवन का आस्तित तो क्या है जैसे दार्फनिक और चिंतक तो बहुद्धी का सिद्धान किस ने दिया है हावर्ड गार्डन ने दिया है बुद्धी का बहुकारक सिद्धान जो किस ने दिया है थंडाइक मोहदे ने दिया यह आप लोग ध्य बुद्धी का त्रियाय में शिद्दान बुद्धी के तीन आयाम गिलफोर्ड महोदय ने बताई थे अगला प्रशने आदत ग्यान अभिवरत्यों का अभिवरत्यों का अरजन ही सीखना है यह कतन किसका है कुरो एंड क्रो इसके नर्वुडवार्थया नन का तो मैंने आपक इसके नर्व होदय अमेरिका के निवासी थे ठीक है और इन्होंने आरेस थेवरी दिया हुआ था एसार थेवरी थांडाइग ने दिया हुआ शियार थेवरी पावलाव ने दिया हुआ है और भी परिवासा है जैसे हम करके सीखते हैं एक परिवासा है हम करके सीखते हैं कर ठीक है? और परिवासा है बहुत ही महत्रपुण है वो आपको याद रखना है तो पूर संक्रियात्मग उस्था का समय होता है क्या होता है दो से साथ वर्ष का ठीक है इसमें अमूर्च चिंतन नहीं होता है अभिकल पनात्मग निसकर्ष पे पहुंचना ये भी नहीं होता है दूसरे के द्रश्टिकोंड को समझना ये भी नहीं समझ पाता है तो आपका अगला है वाईगोश्की का नुसार शीखने को प्रथक नहीं किया जा सकता है उसके सामाजिक संधर्ब से अगला है सैसो काल की अवस्था क्या होती है जर्म से एक वर्स जर्म से दो वर्स जर्म से तीन वर्स या दो से तीन वर्स तो सैसो काल की जो अवस्था है वो जर्म से दो वर्स की मानि गहे आपका सेकेंड आपसंस रही होगा अगला है विकास की दिसा कैसी होती है सामान से विसिष्ट जटिल से कठिन विसिष्ट से सामान या साधान से आसान बताएं आप लोग इसका क्या ज़ाब होगा विकास जो है विकास की दिसा क्या होती है तो ये होती है सामान से विसिष्ट की और अगला है जब वयस्क सहयोग से सामंजस कर लेते हैं तो वे बच्चे के वरतमान इस्तर के पुरदर्शन को संभावित छमता के इस्तर के पुरदर्शन के तरब प्रगत कर्म को शुकम मनाते हैं इसे कहा जाता है लिखा है जब वयस्क जो है सहयोग से मलब किसी व्यक्ति की साहता से सामंजस कर लेते हैं तो वे बच्चे के वर्तमान इस्तर के परदर्शन को संभावित छमता के इस्तर के परदर्शन की तरफ प्रगती क्रम को शुगम बनाते हैं ठीक है इसे कहा जाता है स इसके folding जो होता है बों सहयोग देना होता है मतलब थोड़ी देर की साहिता माली जै कोई भी बच्चा जो है दो से दस्तक पाहड़े जो है नहीं सीख पा रहा है तो एक वैस्क व्यक्ति दूसरा आएगा जो बड़ा होता है उससे उसको जो है दो से दस्तक पाहड़े याद करा देगा थोड़ा सा उसको सहयोग देदेगा और वो सहयोग जोए कुछ समय के बाद हटा लिया जाएगा जब उसे दो से दस तक पाड़े याद हो जाएंगे तो ये क्या होगा श्रहयोग देना कुछ समय के लिए अगला है नवीन ज्यानकारी को सामिल करने के लिए वर्तमान इस्किमा यानि अधारा में बदलाव की प्रक्रिया कहलाती है अनुकूलन आतमसातकरण समायोजन या अहमकेंद्रता तो यह होता है समायोजन अगला है मद्ध बाल्या वस्था में भासा के बजाए अधिक है अहमकेंद्रत समाजी करत समाजी करत अहमकेंद्रत जीववादी समाजी करत परिपक या परिपक तो मद्ध बाल्या वस्था में भासा जो होती है यह समाजी करत के बजाए अहमकेंद्रत होती है अगला है बाल केंदरी सिच्छा में सामिल है हस्त परक गत्विदियां बच्चों को एक कोने में बठाना परत बंधित परिवेसमें अधिगम ये गत्विदियां जिनमें खेल सामिल नहीं होते तो बाल किंद्रिस हिच्छा में कौन सा आफसन सही होगा पहला वाला हस्त परक गत्विधिया अगला है कच्छा ध्यापक ने रागव को अपनी कच्छा में अपने कीबोर्ड पर श्वयमदारा तयार किया गया मधुर संगीत बचाते हुए देखा कच्छा ध्यापक ने विचार किया कि रागव में कैसी बुद्धी है स्थानिक सारीरिक गति बोधक संगीत में या भासाई तो क्या होगा संगीत से जुड़ा हुआ यानि उसके पास संगीत में बुद्धी होगी सुरेश रामान रूप से एक सांत कमरे में अकेले पढ़ना चाहता है जबकि मदन एक सम्मू में अपने मित्रों के साथ पढ़ना चाहता है यह उनके में भिनता का कारण है मूल्यों अविचमता अधिगम सैली या चिंतन तो यह होगा अधिगम सेली मलब उनके शीखने की अपनी अपनी जो है चाईश है अपनी अपनी तरीके है सुरेश जो है चाहता है कि माकेले में पढ़ू मदन चाहता है समूह में पढ़ू तो आपका सीवला अपसन से होगा अगला प्रस्ण नवीन ग्यान तथा नवीन प्रतक्रियाओं को प्राप्त करना ही शीखना है या कतन किसका है रास वुडवर्थ नन या इन में से कोई नहीं तो आपको पता होगा इसका जवाब यह है वुडवर्थ देखे नवीन एक लड़का है और दूसरा जो है नवीन वर्थ है वुडवर्थ माने होता है लकड़ी की बर्थ तो नवीन नाम का लड़का नवीन लकड़ी की वुडवर्थ पर बैठा है इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं अगला और अंतिम प्रशने मारे सवीडियो का तो सबी को पता है अभी में ने बताया था-पिर्यूह maho दे ने वुस्ऻ कि तो कर तो याद ने वह मिलारे पर लोड़क्य किया था दुन ह्ट किया था इसकेले ने चूहे और कभूतर पर पर पर्योग किया था ठीक है तो मिलेंगा आप से एक लिए उडियो में तब तक के लिए जाए जाए वारत और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक करदें सेर करतें थैंक्यों फ्रेंट